अगर आप बिहार पुलिस, बिहार दरोगा या बीपीएससी या फिर बिहार एसएससी या फिर बिहार में टीचर की वैकेंसी की आप तैयारी कर रहे हैं और अपने आप को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देख के जाना। और इस वीडियो के अंदर जो हम देखने वाले हैं बिहार स्पेशल के बारे में बात करने वाले हैं और आज का बिहार स्पेशल जो होगा वो आपके लिए ख़ास होने वाला है और इसके बाद आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा बिहार स्पेशल देखने का। इस चैप्टर में हम लोग देखने वाले हैं बिहार स्पेशल, जो कि आपका बिहार दरोगा और बिहार पुलिस में अब तक जितने सवाल बने हुए हैं वो सब के सब आपको मैं कराने वाला हूँ। और अगर आप खास आप बिहार पुलिस और बिहार दरोगा का ही तैयारी करते हैं तो फिर आपके लिए गोल्डन चांस है। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं, आज के मैराथन को स्टार्ट करते हैं। और मैंने आपको इकोनॉमिक्स जो मैराथन कराया था उसका पीडीएफ नहीं दिया था, तो दोनों मैं एक साथ ही आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की मैराथन को। और आप जो हैं शुरू से अंत तक बने रहिएगा। अगर आपको लगता है कि आपके बदन के ऊपर सितारे होने चाहिए, बदन के ऊपर वर्दी होने चाहिए, तो फिर आपको ये पूरा मैराथन देखना पड़ेगा। बहुत छोटा मैराथन है लेकिन आपके लिए खास होने वाला है, जो कि आपको एग्ज़ाम में बाकी की तुलना से आपको बहुत आगे करेगा। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो आपके सामने है कि एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला कौन सा है। इसकी अगर मैं बात करूं तो आंसर हो जाएगा आपका सोनपुर का मेला, जो कि ऑप्शन आपका ए है। ये आपका एशिया का सबसे बड़ा पशु का मेला है, जो कि आपका सोनपुर बिहार में लगता है, आयोजित होता है। और ये आपका सोनपुर मेला जो है कार्तिक पूर्णिमा पर लगता है, गंगा नदी और गंडक नदी के संगम पर, यानी कार्तिक महीना, यानी कार्तिक महीना में जो पूर्णिमा का दिन होता है उस दिन ये आयोजित किया जाता है। इसको आप हरिहर क्षेत्र के मेला के नाम से भी जानते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी आपसे पूछा जाता है। इसके बाद है बिहार का प्रसिद्ध सोनपुर एवं सोनपुर का प्रसिद्ध मेला आयोजित होता है, वो किस महीने में होता है? तो ये हो गया आपका कार्तिक महीने में, आपसे पूछा जाता है, इसलिए आपको ध्यान रखना है। अब आगे बढ़ते हैं। आप कहेंगे कि भैया बिहार स्पेशल में इतने इजी इजी सवाल आते हैं क्या? भैया आते नहीं हैं, ये आए हुए सवाल हैं, मैं उनको करा रहा हूँ, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि आज का मैराथन छोटा सा है लेकिन बहुत ही खास है। तो अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल कहते हैं कि किस राज्य में 2011 में साक्षरता दर सबसे कम थी? तो ये है अपना बिहार, जो कि ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए राइट आंसर हो जाएगा। हमारे यहाँ अगर बात करें तो लगभग जो है 62 के आसपास लिटरेसी रेट है, जबकि ओवरऑल पूरे भारत के अंदर चौहत्तर के आसपास है। सबसे ज़्यादा जो है भारत में केरल राज्य में सबसे ज़्यादा साक्षरता है, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो। अगला सवाल है 2011 की जनगणना के अनुसार भारतवर्ष में अधिकतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो ये भी अपना बिहार ही है, जहाँ पे कि 1106 लोग प्रति किलोमीटर स्क्वायर के अंदर निवास करते हैं। और वहीं अगर सबसे कम की अगर मैं बात करूँगा तो वो हो जाएगा आपका अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में मात्र 17 लोग रहते हैं एक किलोमीटर स्क्वायर के अंदर, इसको भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर यहीं पे मैं आपसे कहूँ कि भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है, तो ये है आपका 2011 के अनुसार तीन सौ बिरासी।
जलालगढ़ का किला किस ज़िले के अंदर स्थित है, ये सबसे सवाल पूछ रहा है। तो इसकी अगर मैं बात करूँ तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी पूर्णिया हो जाएगा राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अच्छा, पूर्णिया के बारे में मैं आपको एक और स्पेशल चीज़ें बता देता हूँ जो कि एग्ज़ाम का पार्ट बना हुआ है। ये पूरे बिहार के अंदर जो है आपका सबसे कम लिटरेसी रेट आपको देखने को मिलेगा। अगर आपसे पूछ ले कि सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट कहाँ पे है तो फिर आपको क्या कहना है, तो फिर आपको बताना है कि भैया वो ज़िला है रोहतास, ठीक है। चलिए ऐसे भी आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं और ये जो आपका किशनगंज है यहाँ पे आपका पूरे बिहार के अंदर सबसे ज़्यादा बारिश होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि भारत में बिहार किसके उत्पादन के लिए विशेष माना जाता है? तो ये आपका जो है लीची के लिए माना जाता है। आपने सुना भी होगा मुजफ्फरपुर का लीची, सुना है ना, तो ये उसी के नाम से फेमस है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फेमस है लीची के नाम से मुजफ्फरपुर का लीची। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है भारत का सबसे अधिक लीची उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये अपना बिहार ही हो जाएगा right answer option number A. और वर्तमान में बिहार विधानसभा के अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में यानी ये बात कब का हो रहा है, तो 2022 में ये आपका मद्य निषेध के अंदर सवाल आया हुआ था, लेकिन उसके अनुसार तो ये आपका अवधेश नारायण सिंह राइट आंसर होगा, लेकिन अभी के अनुसार ये गलत है। तो अब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि वर्तमान टाइम में विधानसभा विधान परिषद के अध्यक्ष कौन हैं, अभी आप हमें कमेंट कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कहते हैं कि बैलाडीला श्रेणी किस ज़िले के अंदर स्थित है? तो बैलाडीला की अगर मैं बात करूँ तो ये आपका बस्तर ज़िला में स्थित है। ब से बैलाडीला, ब से बस्तर। अच्छा, ये जो है आपका लोहे की खान के लिए प्रसिद्ध है, लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है, और ये आपका जो है छत्तीसगढ़ के दांतेवाड़ा ज़िला में है। ये भी आपका मद्य निषेध का ही सवाल है, मद्य निषेध में आपसे पूछा गया था, और ये आपका बारह सौ पचहत्तर में दरोगा के प्री एग्ज़ाम में भी ये पूछा जा चुका है। अगला सवाल है राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ छप्पन की सिफारिशों के बाद बिहार विधानसभा के निर्वाचन सदस्यों की संख्या कितनी है? तो इसकी अगर मैं आंसर की बात करूं तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तीन सौ अठारह। जब हमारे देश में राज्य पुनर्गठन आयोग का निर्माण हुआ था तो उस टाइम द्वितीय आम चुनाव जब होता है तो उस समय टोटल 318 हमारे यहाँ पे सदस्यों की संख्या थी, लेकिन उसको बढ़ा के क्या कर दिया गया, परिसीमन आयोग का जो सिफारिश था उसके आधार पे 325 कर दिया जाता है उन्नीस सौ सतहत्तर में। फिर उसके बाद 2000 में झारखंड जब बनता है तो फिर हमारे यहाँ सदस्यों की संख्या घट के रह जाती है कितना, तो दो सौ तैंतालीस, जिसमें कि अड़तीस आपका अनुसूचित जाति यानी एसटी के लिए और दो हैं आपका एससी के लिए आरक्षित होते हैं।
आगे देखते हैं, अगला है कि बिहार में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ बताने की ज़रूरत है, ये आप सिंपली हमें बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। चलिए कमेंट बॉक्स में आप हमें इसका आंसर मत दीजिए, आप हमें बताइए कि बिहार विधान परिषद की संख्या यहाँ पे कितनी है, यानी विधान परिषद के सीटों की संख्या हमारे यहाँ कितनी है, ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। यहाँ पे आंसर की बात करूँ तो 243 राइट आंसर हो जाएगा। और मैं आपको बता दूँ कि मेरा वीडियो रेगुलर नहीं आ पा रहा है। मैंने आपको बताया था कि मेरा अभी पेपर चल रहा है टीचर वाला, तो उस कारण से थोड़ा मैं आपको टाइम नहीं दे पा रहा था, लेकिन 26 तारीख के बाद फिर धीरे धीरे मैं बिल्कुल रेगुलर हो जाऊँगा आपके साथ, आपको सिलेक्शन दिला के रहूँगा, मतलब दिला के रहूँगा, जो मैंने आपसे वादा किया है वो मैं पूरा करूँगा। और पीडीएफ मैं धीरे धीरे सब आपको Telegram ग्रुप में प्रोवाइड कराता रहूँगा। बाकी इसके अलावा आपका साइंस में बच जाते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, वो भी मैं उसका मैराथन करा दूंगा। लेकिन 26 के बाद आपको धीरे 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 सब आपको मिलते जाएगा, आपको बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। बस आप शुरू से अंत तक देखो उसको, आपके लिए बहुत ज़्यादा ही फ़ायदेमंद होने वाले हैं। इसको देखने के बाद आप रिटर्न क्वालिफाई कर रहे हो, आप रनिंग के लिए सोचो, बाकी आप रिटर्न के लिए ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। आगे अगला सवाल है कि वर्ष 2000 में बिहार से बनाए गए झारखंड राज्य के निर्माण के बाद बिहार विधानसभा की सदस्य संख्या कितनी? तो ऑब्वियस सी बात है, आप सिंपली बता सकते हैं, जो पहले कितना था, जो पहले 318 था, फिर ये 318 से 325 हुआ, फिर घट के सीधा 243 रह गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि बिहार में क्रियान्वित की जा रही अंत्योदय अन्न योजना का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है जो चयनित परिवार हैं उनको सस्ता गेहूं और चावल देना। चयनित परिवार वैसे परिवारों को इसमें चयन किया जाता है जो कि गरीब होते हैं, तो उनको बीपीएल कार्ड देता है। लेकिन जो गरीबों में भी जो गरीब होते हैं उनको अंत्योदय कार्ड दिया जाता है, यानी अंत्योदय अन्न योजना के तहत तो वही लोग आते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। ये आप देख सकते हैं अंत्योदय योजना, अंत्योदय अन्न योजना, इसकी शुरुआत जो है आपका 2000 में होता है। सिंपली आप इसको ध्यान रख सकते हैं। अगला सवाल है कि बिहार राज्य में वर्ष 2017-18 में कुल कृषि साख प्रवाह की प्राप्ति इसके लक्ष्य की तुलना में कितना था? तो ये था आपका छियासी परसेंट, जो कि ऑप्शन से हमारा राइट हो जाएगा। मैं आपको पहले बता दिया कि आज को आज का जो मैराथन होगा आपका छोटा सा मैराथन होगा, लेकिन बहुत ही इम्पैक्टफुल होगा, आपके जीवन को ये बदल सकता है, इसलिए आप हल्के में मत लेना। जितने भी क्वेश्चंस हैं उसको कम से कम आप ध्यान में रखना, आप हर एग्ज़ाम के अंदर स्कोर करोगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल है कि बिहार में 2016-17 में कृषि विपणन समितियों की संख्या कितनी थी? तो ये था आपका 525, ऑप्शन हमारा बी राइट आंसर हो जाएगा। फिर ये कौन सा कथन बिहार विधानसभा की लोक लेखा समिति के संबंध में सही है? तो यहाँ पे आप देखेंगे कि कोई भी मंत्री इसका सदस्य नहीं हो सकता, ये वाला कथन आपका सही है, और बाकी क्या है तो आपका गलत दे रखा है। बिहार विधानसभा के लोक लेखा समिति में सभापति सहित अधिकतम सत्रह सदस्य होते हैं।
इस समिति का कार्यकाल दो वर्ष का होता है और इसके सदस्यों का निर्वाचन विधानसभा के सदस्यों द्वारा एकल संक्रमणी मत पद्धति से किया जाता है और इस समिति में कोई भी मंत्री सदस्य नहीं हो सकता है, जो कि हमारा आंसर था। आगे है वर्ष 2016-17 में नकदी फसल वो श्रेणी के अंतर्गत कौन सी फसल सबसे अधिक क्षेत्र में उगाई जाती है? तो यह आपका तंबाकू। ऑप्शन कौन सा? तो यहाँ पे हमारा डी राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं कि किस वर्ष में नीतीश कुमार जी पहली बार बिहार के मुख्यमंत्री बनते हैं। सबसे पहले तो आप क्या करो कि आप इनके पार्टी का नाम बता दो कि ये किस पार्टी से बिलोंग्स करते हैं, कौन से पार्टी की स्थापना करके ये पहली बार मुख्यमंत्री बनते हैं। सबसे पहले तो आपको यही बताना है। और वर्तमान में भी हाँ जो सीएम हैं बिहार के वो नीतीश कुमार जी हैं। तो अगर मैं बात करूँ आंसर का तो ये 2000 में, 2000 नहीं माफ़ करेगा, 2005 में ये पहली बार जो है बिहार के मुख्यमंत्री बनते हैं और ये बख्तियारपुर ज़िले से आते हैं, यानी जो पटना के आसपास आपका बख्तियारपुर ज़िला है वो वहाँ से आते हैं। और इन्होंने 2022 में आठवीं बार और इधर आपका जो पलटे थे बीजेपी में गए हैं तो ये नौवीं बार मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ लिया हुआ है। <laughs> साथ ही साथ एक और रिकॉर्ड इन्होंने कायम किया है, वो ये है कि बिहार में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड इन्हीं के पास है। और मुझे जहाँ तक लगता है कि सब कुछ अगर सही रहा और अगर फिर से ये पाँच साल के लिए सीएम बन गए तो देश के अंदर सबसे ज़्यादा सीएम के रूप में रहने का रिकॉर्ड ये कायम कर देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि किस वर्ष में बिहार औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण अधिनियम पारित होता है? तो ये होता है आपका उन्नीस सौ चौहत्तर के अंदर, जिसको शॉर्ट में आप कहते हो बियाडा। बियाडा मतलब हो गया, आपने देखा होगा बहुत जगह एडमिट कार्ड वगैरह में बियाडा लिखा रहता है, समझ ही नहीं आता है क्या लिखा है भाई। तो आज समझ लो बियाडा मतलब होता है बी फॉर बिहार हो गया, आई इंडस्ट्री हो गया, ए एरिया हो गया, डी डेवलपमेंट हो गया और ए फॉर आपका अथॉरिटी हो गया। तो ये हो गया आपका बियाडा यानी बिहार औद्योगिक क्षेत्र विकास निगम। इसकी स्थापना जो है आपका उन्नीस सौ चौहत्तर में किया जाता है बियाडा का। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है बिहार राज्य विधानमंडल में प्राकलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल क्या होता है? तो इनका कार्यकाल होता है दो वर्षों का, जो कि ऑप्शन सी हमारे यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला सवाल है कि बिहार राज्य के 2020-21 में बजट में G D G S D P के प्रतिशत के रूप में राजकोषीय घाटा क्या है? तो ये है आपका दो दशमलव नौ सात परसेंट। ऐसे क्वेश्चन के लिए आपको डरना नहीं है, करंट अफेयर का सवाल है, इसके लिए आपको सोचना नहीं है। अगला सवाल है कि बिहार सरकार की युक्ति योजना का उद्देश्य क्या है? तो इस युक्ति योजना का उद्देश्य है सुरक्षित गर्भपात की सेवा प्रदान करना। ऑप्शन हमारे यहाँ पे ए राइट आंसर हो जाएगा। अब आप कहेंगे कि भैया ये तो बिहार स्पेशल का सवाल है, इसमें करंट अफेयर कहाँ से आ जाते हैं? होता है कई बार एक दो सवाल ऐड कर देते हैं गलती से, वैसा ही हुआ है। छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को 25 किलोमीटर के फासले पर एक विनाशकारी घटना घटी। ये कहाँ घटा था?
ये घटना की अगर मैं बात करूँ तो ये आपका धनबाद के अंदर हुआ था, जो आपका गजली तांड कोलियारी खदान है धनबाद के अंदर, वहाँ पे ये विनाशकारी घटना घटा जिसमें कि लगभग चार सौ उनतालीस लोग मारे गए थे। भूमि से चारों ओर बद्ध यानी लैंडलॉक की बात कर रहा है, कौन सा राज्य है जो कि चारों तरफ से भूमि से घिरा हुआ है, किसी भी ओर से ये जल से टच नहीं है। तो इनमें आप देखेंगे जो हमारा बिहार है ये पूरी तरह से आपका लैंडलॉक स्टेट है। इनमें जो है उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, झारखंड और पश्चिम बंगाल से घिरा हुआ है और समुद्र का कोई भी पार्ट इनसे टच नहीं है। किस राज्य के साथ बिहार की दामोदर घाटी परियोजना साझेदारी है? तो ये अगर मैं बात करूँ तो कौन सा हो जाएगा, यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो हमें पश्चिम बंगाल राइट आंसर करना है, तो ऑप्शन डी हमारे यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और इस दामोदर घाटी परियोजना की अगर मैं बात करूँ तो ये आपका सात जुलाई और 1948 को आपका इसका स्थापना होता है। स्वतंत्र भारत का पहला बहुउद्देशीय परियोजना के रूप में इसका स्थापना होता है, जिसमें बिहार बंगाल की साझेदारी होता है इसके अंदर। और ये एक ऐसा परियोजना है जिसमें कोयला, जल और गैस तीनों इस के रूप में इसका विद्युत उत्पन्न किया जाता है, यानी तीनों से हम विद्युत उत्पन्न कर सकते हैं। अगला सवाल है कौन सा राज्य डाक क्षेत्र आठ के अंतर्गत आता है? तो ये आता है आपका बिहार। बिहार आपका डाक क्षेत्र आठ के अंतर्गत आता है और डाक पिन कोड की व्यवस्था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी को लागू किया जाता है। भारत में नौ डाक पिन कोड क्षेत्र आते हैं, जिसमें पिन आठ जो है बिहार झारखंड को दिखाता है और जबकि दूसरा जो पिन होता है वो आपका बिहार और यूके यानी उत्तराखंड को दिखाता है। आज था आपका संडे है, इसीलिए मेरे फ़ोन के ऊपर पॉपअप विंडो ओपन होके आया कि भाई आपको दौड़ने जाना है। मतलब आप समझ रहे हो ना, मैं बाकी काम के साथ अपनी कर्तव्य को नहीं भूला हूँ, तो ये कर्तव्य आपको भी ध्यान रखना है कि आपको अगर आप नहीं दौड़ पाते हैं डेली तो कोई बात नहीं है, सैटरडे संडे टाइम निकाल के आपको रनिंग करना है, लॉन्ग रनिंग करना है, इस चीज़ का आप ध्यान रखो। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि किस राज्य के साथ बिहार की गंडक परियोजना की साझेदारी है? तो ये है हमारा उत्तर प्रदेश के साथ में। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। गंडक परियोजना की शुरुआत जो है उन्नीस सौ इकसठ में की जाती है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्या है कि विहार शब्द का अर्थ क्या होता है? तो विहार शब्द का जो अर्थ होता है ये होता है पर्यटन। ऑप्शन कौन सा? तो यहाँ पे ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे जो है बौद्ध भिक्षुओं का अधिकता रहा करता था, जिसके कारण यहाँ का नाम बिहार पड़ जाता है। बिहार किन चीज़ों में समृद्ध है ये बताना है, किन चीज़ों में धनी है? तो खनिज में धनी है। भैया ये तब की बिहार है जब झारखंड हमारे साथ रहा करता था, ये तब की बिहार है। लेकिन अब अभी का जो बिहार है, हमारे यहाँ खनिज तो बिल्कुल भी नहीं है भैया। हमारे यहाँ जो है वो ना मतलब मात्र जो है हमारे यहाँ उपजाऊ ज़मीन है उत्तरी बिहार में बस। इसके अलावा हमारे पास ना तो खनिज है, ना तो वन है, ना तो और कुछ है। बंटवारा होने के बाद वन, खनिज वगैरह सब कुछ कहाँ चले गए तो झारखंड में चले गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि बिहार के कौन से तीन जिले पश्चिम बंगाल की सीमा पर स्थित हैं? तो पश्चिम बंगाल की सीमा पर है आपका तीन जिला। एक है कटिहार। कटिहार जिला कुरसैला नाम जानते होंगे आप, जहाँ पे गंगा और यमुना का संगम होता है। इसके अलावा है पूर्णिया, फिर है किशनगंज। तो ये तीन जिला हैं जो कि आपका पश्चिम बंगाल को टच करता है। इसके बाद अगला सवाल देखते हैं। मैंने जो आपको बिहार स्पेशल का थ्योरी वाला क्लास कराया है, क्या आपने वो किया है या नहीं किया है? आपने अगर किया है तो उसके बाद फिर आपको इस वीडियो को क्वेश्चन करने में कोई दिक्कत नहीं आएगा। सवाल है आपके सामने कि बिहार के कौन से दो ज़िले झारखंड से सीमा बनाते हैं? तो अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो कुल मिला के आठ ऐसे ज़िले हैं जो कि झारखंड से क्या करते हैं, टच होता है। एक तो भागलपुर है, भागलपुर में साहेबगंज टच होता है। इसके अलावा आपका बाम है, जमुई है, उसके बाद नवादा है, गया है, औरंगाबाद, रोहतास और फिर है कटिहार। ये सब के सब झारखंड को टच करते हैं, लेकिन ऐसा एक भी ऑप्शन नहीं है यहाँ पे दिया हुआ जो कि टच करता हो डायरेक्टली झारखंड को। सो यहाँ पे हमारे लिए आंसर टच करना पॉसिबल नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं कि कौन कौन से स्थान पेय पदार्थ और प्लास्टिक उद्योग के लिए अलग अलग रूप में जाने जाते हैं। तो ये एक हो जाएगा आपका गया और दूसरा हो जाएगा कटिहार। अब इसको ध्यान रखिएगा, जो मुंगेर हैं वो सिगरेट कारखाना और बंदूक फैक्ट्री के लिए फेमस हैं। इसके अलावा औरंगाबाद सीमेंट के लिए फेमस है, भागलपुर सिल्क उद्योग के लिए हैं, गया आपका पेय पदार्थ के लिए है और गया बिहार का सबसे गर्म जिला भी है, ये भी ध्यान रखना है। इसके अलावा है आपका कटिहार जो कि आपका प्लास्टिक उद्योग एवं पटसन उद्योग के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। इसके बाद अगला सवाल है कि सन 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या भारत की जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? तो ये है आठ प्रतिशत के लगभग। ऑप्शन कौन सा? तो हमारा सी राइट आंसर हो जाएगा। सन 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार का लिंगानुपात कितना था? तो ये लिंगानुपात था नौ सौ इक्कीस, जो कि ऑप्शन हमारा बी राइट आंसर हो जाएगा। वही 2011 के अनुसार ये 918 हो गया। इसके बाद है सन 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार की साक्षरता दर कितनी? तो बिहार की साक्षरता दर उस समय थी 48 परसेंट, जो कि ये बढ़ के हो जाता है लगभग बासठ परसेंट। और ये जो सवाल हैं आपसे, आप देखो ना कि 2008 में पूछा गया, 2002 में पूछा गया, तो ओबियसली है कि आपसे 2001 का जनगणना के बारे में उस टाइम पूछा जाएगा, क्योंकि 2011 वाला तो रिपोर्ट आया ही नहीं होगा। और अभी आपसे अगर पूछा जाएगा तो 2011 की रिपोर्ट के बारे में पूछा जाता है। आगे देखते हैं, निम्न में से किस नदी को बिहार का गम यानी शोक कहते हैं? तो कोसी नदी को कहते हैं। और आपको पता है कि क्यों कहते हैं, क्योंकि ये बिहार के अंदर ढेर सारी विनाशकारी आप प्रॉब्लम समस्याएं लेकर आती हैं, इसी कारण इसको बिहार का अभिशाप कहते हैं। बिहार में पुल सड़क निर्माण के लिए सरकार ने किस कंपनी के साथ में अनुबंध कर रखा है? तो ये कर रखा है इन्होंने तांतिया कंस्ट्रक्शन के साथ में, जो कि ऑप्शन हमारा बी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला सवाल है कि जूट के उत्पादन में बिहार का कौन सा ज़िला सबसे आगे है? तो ये है पूर्णिया, जूट के उत्पादन में। ऑप्शन कौन सा? तो यहाँ पे हमारा बी राइट आंसर हो जाएगा। हम लोगों ने यहाँ पे देखा था जलालगढ़ का किला। इसके बाद अगला सवाल है, बिहार में लगभग कितने क्षेत्र पर कृषि का कार्य होता है? तो यहाँ पे हमारे यहाँ लगभग सिक्सटी परसेंट क्षेत्र पे क्या होते हैं, खेती करने का काम होता है। फणीश्वर नाथ रेणु का जन्म कहाँ पे हुआ था? इनका जन्म पूर्णिया में हुआ था। कैसे याद रखना? अरे सिंपल है भाई, कैसे? तो देखो, प से पूर्णिया और इसी परिवार का अगला अक्षर है फ, प के बाद फ, तो फ से फणीश्वर नाथ रेणु। एक बार दिमाग में सेट करो ना, दोबारा आपके दिमाग से निकलेगा नहीं, जब पेपर में देखोगे पट पट मारोगे आप। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। बिहार में कुल कितने प्रमंडल हैं? तो बिहार में प्रमंडल की संख्या नौ है, जिनमें से कि आपका भागलपुर, मुंगेर, तिरहुत, सारण, दरभंगा, पटना, कोसी, मगध, पूर्णिया, ये सभी के सभी आपके कमिश्नरी क्षेत्र आते हैं, जो कि नौ हैं इसकी संख्या। 2001 के अनुसार बिहार की कुल जनसंख्या कितनी है? तो अभी आपको बिहार की जनसंख्या की अगर मैं बात करूँ तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, लेकिन वर्तमान के अनुसार आपका हो जाएगा लगभग साढ़े दस करोड़, ये ध्यान रखना है वर्तमान के अनुसार 2011 के अनुसार आपको ध्यान रखना है। बिहार में लोकसभा की सीटें कितनी है? तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो आंसर हो जाएगा हमारा कितना, तो चालीस। अच्छा बयालीस का है भाई, तो ये पश्चिम बंगाल में है बयालीस। इसके बाद अगला सवाल देखते हैं, ये हमसे कह रहे हैं कि भारत में सबसे लंबा नदी पुल कहाँ पे है? नदी के ऊपर बना हुआ जो पुल है ये है बिहार के अंदर, जो कि ऑप्शन कौन सा हो जाएगा हमारा बी राइट आंसर हो जाएगा। गांधी सेतु का नाम आपने सुना है ना, तो वही गांधी सेतु जो कि हमारा कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। और वर्तमान टाइम में भूपेन हजारिका या इसी को ढोला सादिया, जो कि भारत का सबसे लंबा नदी पुल है वर्तमान टाइम में, लेकिन ये इसके अनुसार वो था। अगर बिहार में पूछे तो बिहार में आप एम जी लगा देना, यानी महात्मा गांधी लगा देना।
आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं कि कह रहा आपसे कि गाड़ियों के लिए निबंधन के लिए बिहार का, बिहार राज्य का कोड क्या है। तो गाड़ी में आप देखते होंगे जो भी गाड़ी रहता है, नंबर पढ़े हैं ना, तो उस पर क्या लिखा रहता है, बी आर टेन या जो भी है, ये टेन हो गया ज़िला का कोड, ये हो गया राज्य का कोड, उसके बाद क्षेत्र का कोड, ऐसे ऐसे रहता है ना। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये कोई सवाल है, ये तो कोई भी लगा देगा। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट कोड हैं तो चलिए उसको देख लेते हैं। तो ये एक जो है पटना का कोड है, दो गया का कोड है, तीन आरा भोजपुर, चार छपरा, पाँच, पाँच है आपका मोतिहारी का, सात दरभंगा का, नौ बेगूसराय हैं, दस भागलपुर हैं। और इसके अलावा आठ की अगर मैं बात करूँ तो ये आपका मुंगेर जमालपुर हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप देख सकते हैं समस्तीपुर है, मधुबनी है। अब आपको याद कैसे रहेगा तो मैं बताता हूँ। आप क्या करो, जो गाड़ी देखते हो ना, तो गाड़ी के ऊपर जो बी आर, उसके बाद जो कोड रहता है, वो कोड को हमेशा देखा करो और रिकॉल किया करो कि भाई दस कहाँ का था, आठ कहाँ का था, चार कहाँ का था, एक कहाँ का था। ये आदत डालो अपने अंदर। जैसे मैंने आपको बताया था लोकसभा सीट याद करने का तरीका, और उनमें से मेरे कई सारे भाई थे जो कि मेरे कहने के अनुसार ये काम उन्होंने किया भी और उन्हें पूरी तरह से सफलता मिला। मतलब ये कि उन्हें पूरी तरह से लोकसभा सीट भारत के अंदर सब याद हो गए। और मैं बहुत खुश हूँ कि आप हमें मानते हैं, हमारी बातों को समझते हैं और आपका इससे फ़ायदा होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, पटना जिला में गाड़ियों के निबंधन के लिए कोड क्या है? भाई कौन सा बड़ा खेल है? तो ये ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा है आपका अगला सवाल है कि बिहार राज्य में मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण पीठासीन अधिकारी कौन होते हैं? तो ये होते हैं आपका जिला न्यायाधीश और अपर जिला न्यायाधीश। सो ऑप्शन हमारा सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला है 1930 में बिहार में किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया हुआ था? तो ये किया हुआ था स्वामी सहजानंद सरस्वती ने। ऑप्शन कौन सा? तो बी राइट आंसर हो जाएगा। 1930 में बिहार में किसान आंदोलन का नेतृत्व स्वामी सहजानंद सरस्वती ने किया था और 1920 में वर्ष 1940 के बीच कई किसान कई किसान संगठन का उदय होता है और बिहार प्रांतीय किसान सभा वर्ष उन्नीस सौ उनतीस छत्तीस में स्थापित अखिल भारतीय किसान सभा प्रमुख किसान संगठन थे। वर्ष 1936 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में सहजानंद की अध्यक्षता में अखिल भारतीय किसान सभा का गठन होता है। ये इंपॉर्टेंट था लास्ट लाइन। बिहार के उप मुख्यमंत्री कौन है वर्तमान में आपको बताना है, और ये 2017 के अनुसार ऑप्शन सही था, लेकिन वर्तमान में कौन है ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। मैंने आपसे दो सवाल किए हैं। बिहार की द्वितीय राजभाषा कौन सी है? तो बिहार की द्वितीय राजभाषा की अगर मैं बात करूं तो ये हो जाएगा उर्दू। पहली कौन है भाई? तो पहली है हिंदी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है आपके सामने कि बिहार के मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसने किया? तो ये नियुक्ति करने का जो काम होता है ये होता है बिहार के राज्यपाल का। और इसके बाद जो मुख्यमंत्री के मंत्रिमंडल होते हैं तो मुख्यमंत्री के सिफारिश के बाद राज्यपाल उनकी नियुक्ति भी करते हैं। जिस प्रकार आप लोकसभा पढ़ते हैं वैसे ही विधानसभा होता है, दोनों से दोनों एक दूसरे से क्या करते हैं, मिलते जुलते होते हैं। इसके बाद अगला सवाल देखते हैं कि पुराने लिच्छवी राज्य की राजधानी कहाँ हुआ करती थी? तो इसकी राजधानी हुआ करती थी लिच्छवी की वैशाली। ऑप्शन कौन सा? तो यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखते हैं अगला सवाल क्या कहता है कि बिहार में पहला कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ था? हमारे बिहार के अंदर कुल मिला के जो है दो अधिवेशन हुआ था, जिनमें से यहाँ पे अगर मैं आंसर की बात करूँ पहला, तो ये कह रहा है आपका बांकीपुर, जो कि ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये आपका सत्ताईसवां अधिवेशन था जो कि आपका बांकीपुर पटना में होता है और इसकी अध्यक्षता जो किया हुआ था वो नरसिंह मुधोलकर ने किया हुआ था। इसके अलावा एक और हुआ था जो कि गया के अंदर हुआ था। अगला सवाल है कि बिहार की भा, ब्रिटिश भारत में बिहार राज्य के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? इसकी अगर मैं बात करूं तो आंसर हो जाएगा मोहम्मद यूनु यूनुस, जो कि ऑप्शन कौन सा, तो ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है ब्रिटिश भारत में राज्य के प्रथम प्रधानमंत्री मोहम्मद यूनुस थे और वर्ष 1935 में ब्रिटिश पार्लियामेंट ने गवर्नमेंट ऑफ एक्ट इंडिया पारित किया और जिसमें प्रधानमंत्री का पदनाम प्रांतीय सरकार के लिए प्रधान था। अगला सवाल है कि बिहार में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किस जिला को अपराधी जिला घोषित किया गया था? तो ये किया गया था सारण जिला को अपराधी जिला घोषित किया गया था। और जो भारत छोड़ो आंदोलन है उसकी शुरुआत 8 अगस्त 1942 को होता है। इसकी शुरुआत जो है आपका मुंबई के ग्वालिया टैंक मैदान में करो या मरो भाषण गांधी जी ने दिया था और वहाँ से आपका भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत होता है। और इसको एक और नाम देते हैं अगस्त क्रांति, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद अगला सवाल है कि बिहार में स्वदेशी आंदोलन के दौरान राखी बंधन दिवस कहाँ पे मनाया गया था? ये है आपका बीपीएससी में भी सवाल पूछा गया है। तो इस इसकी अगर मैं बात करूँ तो ये मनाया गया था आपका दरभंगा के अंदर और दरभंगा जो है आपका मखाना की खेती के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है और बिहार में प्रथम स्थान पे आता है। बिहार में स्वदेशी आंदोलन के दौरान राखी बंधन दिवस मनाया दरभंगा ज़िले के अंदर और 1905 में कलकत्ता के टाउन हॉल में एक विशाल बैठक आयोजित की गई, जिसमें स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा की गई थी और एकता के प्रतीक के रूप में लोगों ने एक दूसरे के हाथ में राखी बांधी थी और स्वदेशी आंदोलन में न केवल खरीदार बल्कि विदेशी सामानों के विक्रेताओं का भी बहिष्कार किया गया था। इसके बाद अगला सवाल है आपके सामने कि बिहार के वित्त मंत्री को कौन नियुक्त करता है? तो ये काम कौन करता है? तो ये करता है आपका राज्यपाल। मैंने आपको पहले ही बताया कि जो मुख्यमंत्री के जो मंत्रिमंडल होते हैं उनकी नियुक्ति मुख्यमंत्री की सिफारिश पर राज्यपाल करते हैं और ये प्रावधान आपका अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अंदर है। अब आपको ये भी देख लेना है कि वर्तमान में आपका बिहार राज्य का वित्त मंत्री कौन है। इसके बाद अगला सवाल है कि बिहार के इन जिलों को उत्तर से दक्षिण में लगाना है। तो सबसे पहले हो जाएगा सीतामढ़ी, उसके बाद मुजफ्फरपुर, फिर पटना, फिर जहानाबाद, फिर गया। ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं अगला सवाल क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा थर्मल पावर प्लांट बिहार में स्थित नहीं है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो मुजफ्फरपुर बिल्कुल बिहार में स्थित है, बरौनी ये भी आपका है। कहलगांव की बात करूँ, जानते होंगे भागलपुर जिला कहलगांव के अंदर यानी भागलपुर के अंदर। औरैया का नाम आपने नहीं सुना होगा, सो ऑप्शन हमारे यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि प्रथम मुफ्ती मोहम्मद सईद पुरस्कार निम्नलिखित में से किस मुख्यमंत्री को दिया गया था? तो ये दिया गया था बिहार के मुख्यमंत्री को, और जो कि वर्तमान में है आपका Shri Nitish Kumar. So option A हमारे यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद है जयप्रकाश पुल, जिसको कहते हैं जेपी सेतु के नाम से जानते हैं, किस नदी पर स्थित हैं? तो इनकी अगर मैं बात करूँ तो ये आपका गंगा नदी के ऊपर स्थित है। ऑप्शन हमारे यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। ये आपसे कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। इनमें से अगर आप देखेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर डी जो कि सही नहीं है, इसमें क्या कह रहा है कि गत पाँच वर्ष में बिहार में चालू कीमतों पर विशुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद में वृद्धि की दर पंजाब से कम थी। ये आपका क्या दे रखा है, गलत दे रखा है। इसके बाद अगला है कि वह ज़िला बिहार में जहां 2001 से 11 की अवधि में सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि अंकित की गई, तो ये है मधेपुरा, जो कि ऑप्शन हमारा कौन सा, तो ए राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि पटना उच्च न्यायालय की बात हो रहा है तो पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब होती है? तो ये 1916 में होती है और ये फरवरी में होती है। ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये ना केवल बिहार पुलिस बल्कि ये दरोगा और बीपीएससी दोनों के अंदर ये सवाल आ चुका है। अगला सवाल है निम्नलिखित में से कौन से बांसकुंड बांध, निम्नलिखित में से कौन से ज़िले में बांसकुंड बांध स्थित है? तो इसकी अगर बात करूँ तो ये लखीसराय के अंदर आपका स्थित है और लखीसराय ज़िला आपको पता है कि आप नाम जानते होंगे क्यूल का, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है। तो जस्ट उससे सटा हुआ ही आपका लखीसराय स्टेशन भी है और ख़ुद क्यूल जो है उसी के अंदर आता है। इसके बाद बिहार के मुंगेर ज़िले में एक जलाशय है जिसका नाम है आपका सीताकुंड, जबकि जहानाबाद में आपका नागा बगीचा बांध स्थित है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद है बिहार विधानसभा के सत्र की बैठक हेतु गणपूर्ति कितना होता है? तो गणपूर्ति की अगर मैं बात करूँ तो ये एक बटा दस होता है, या इसी को आप दस परसेंट भी कह सकते हो, दोनों बात एक ही है।
तो एक बट्टा दस होता है। तो एक बट्टा दस की अगर मैं बात करूं तो ऑप्शन कहाँ है, ये ए नंबर है। इसके बाद अगला सवाल है कि प्रचलित कीमतों पर 2016-17 में बिहार क्षेत्र में सकल घरेलू उत्पाद कितनी थी? तो ये था आपका ग्यारह दशमलव नौ परसेंट यहाँ का जीडीपी, जो कि ऑप्शन हमारा सी राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के पिछड़ेपन का सबसे मुख्य कारण कौन सा है? तो यहाँ का सबसे मुख्य कारण है पूंजी निर्माण का निम्न दर, यानी पूंजी निर्माण जो कि बहुत कम है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे डी राइट आंसर हो जाएगा। बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो ये कोई बड़ा सवाल तो है नहीं, सो यहाँ पे हमारा कौन सा हो जाएगा, बी। अगला सवाल है 2001 से 11 की जनगणना में बिहार की 10 की वृद्धि कितनी थी? तो ये थी आपकी पच्चीस दशमलव फोर दो फोर टू परसेंट। इसके बाद है दो हज़ार, माफ़ करिएगा, उन्नीस सौ उन्नीस बीस के दौरान दरभंगा राज में किसान आंदोलन का नेता कौन था? तो ये था स्वामी विद्यानंद, जो कि ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला सवाल देखते हैं, ये कह रहा है कि बिहार में 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो यह है, ये है आपका कौन सा, शिवहर, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा, बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल कहता है कि मंदार पर्वत बिहार के किस ज़िले में है? तो ये है आपका मंदार पर्वत भागलपुर ज़िले में, जो कि ऑप्शन कौन सा, तो यहाँ पे आ, सी राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन वर्तमान टाइम के अनुसार अगर देखिएगा तो ये आपका एग्जैक्टली कहाँ पे है, तो ये आपका बांका ज़िले में आता है, लेकिन ऑप्शन तो है ही नहीं, तो फिर हम बांका को ही क्या मानते हैं, भागलपुर मानते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला है कि बिहार के डैश ज़िले में नागी बांध है। नागी बांध मैंने कहाँ बताया था आपको, ये बताया था आपको मैंने जमुई में, जो कि ऑप्शन है यहाँ पे ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि बिहार के निम्नलिखित जिला में कौन सा बिहार के नक्शे पर सर्वाधिक पूर्व में है? तो बिहार के सबसे पूर्व में है यह है आपका किशनगंज, जो कि ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। मैंने बताया था कि किशनगंज जो है यहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होता है, सो ऑप्शन यहाँ पे इस क्वेश्चन के हिसाब से आंसर हमारा ए हो जाएगा। और पूर्णिया के बारे में मैंने बताया था आपको कि ये क्या है, तो बिहार के अंदर सबसे अनपढ़ ज़िला है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। ये हमसे क्या कह रहे हैं कि समस्तीपुर ज़िले में डैश में राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय स्थित है। तो समस्तीपुर के पूसा में ये स्थित है, सो ऑप्शन हमारा सी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला सवाल है कि निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा स्थान सूफी सर्किट का एक भाग तथा पटना ज़िले में स्थित है? ये है आपका खानका मुनेमिया, ऑप्शन कौन सा, तो यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला है बिहार की किस भाषा को संवैधानिक दर्जा प्राप्त है? तो ये है आपका मैथिली भाषा। बाईस भाषाओं में आपका कौन सा है, तो ये मैथिली भाषा है, जबकि भोजपुरी इतना फेमस है लेकिन इसके बावजूद भी जो है इसे संवैधानिक दर्जा प्राप्त नहीं है, इस बात को ध्यान रखिएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, लालजी टंडन बिहार के कौन से नंबर के राज्यपाल बने थे? तो ये बने थे उनतीसवें नंबर के। ऑप्शन कौन सा? तो ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि बिहार के कितने प्रतिशत भूभाग पर अति सघन वन है? तो ये देखने को मिला मिलता है जीरो दशमलव तीन पाँच प्रतिशत क्षेत्र के ऊपर। इसके बाद है बिहार का न्यूनतम जनसंख्या वाला ज़िला कौन सा है, सबसे कम जनसंख्या कहाँ पे है? तो ये है शेखपुरा के अंदर, जो कि ऑप्शन तो है नहीं, तो फिर हम यहाँ पे आंसर नहीं करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला अगला सवाल देखते हैं कि बिहार का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला ज़िला कौन सा है? तो हमारे यहाँ तो गोपालगंज है, जो कि दस सौ चौरासी है, चौरासी तो नहीं है, दस सौ इक्कीस है, माफ़ करिएगा। और सबसे कम लिंगानुपात जो देखने को मिलता है वो मुंगेर में देखने को मिलता है, आठ सौ छिहत्तर। बिहार में शिशु मृत्यु दर कितना है? तो हमारे यहाँ जो शिशु मृत्यु दर है वो है उनतीस, लेकिन ऑप्शन में तो नहीं है, इसलिए इसका आंसर भी नहीं करेंगे। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद है निम्न निम्न में से अंतरजातीय विवाह प्रोत्साहन योजना के तहत कितनी राशि दी जाती है? तो ये राशि दी जाती है ऑप्शन ए, जो कि यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। बिहार धारणीय विकास से संबंधित बोर्ड कौन सा है? तो यहाँ आपका योजना और विकास विभाग, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में महिलाओं की साक्षरता दर कितनी है? तो इक्यावन दशमलव पाँच प्रतिशत है, पुरुष का इकहत्तर दशमलव दो। इसके बाद सबसे पढ़ा लिखा कौन है? तो ये आपका रोहतास जिला। सबसे मूर्ख कौन है? तो ये आपका पूर्णिया। अगला सवाल है आपसे कि निम्नलिखित में से बिहार का कौन सा जिला नेपाल की अंतर्राष्ट्रीय सीमा के साथ टच नहीं होता है? तो ये हो जाएगा आपका समस्तीपुर। ऑप्शन हमारे यहाँ पे डी राइट आंसर हो जाएगा। बिहार दिवस कब मनाया जाता है? अगर आपको ये हमारा प्रयास, हमारे मेहनत आपको पसंद आता हो और आपके लिए ज़रा सा भी ये वीडियो हेल्पफुल हो, मैराथन हेल्पफुल हो, तो आप हमें सपोर्ट करके जाइएगा, क्योंकि बिना मेहनत के कुछ भी चीज़ें नहीं सीखना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। बिहार दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है बाईस मार्च को। ऑप्शन हमारे यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। और इसी दिन जल दिवस भी मनाते हैं। भारत की जनसंख्या जनगणना 2011 के अनुसार बिहार की कुल जनसंख्या कितनी थी? साढ़े दस करोड़ थी लगभग, जो कि ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और हम जनसंख्या में हैं तीसरे नंबर पे। उत्तरी बिहार का प्राचीन नाम क्या था? उत्तरी बिहार का प्राचीन नाम था वज्जी। कौन सा? वज्जी। और इसकी राजधानी हुआ करता था Vaishali. Option A right answer हो जाएगा। अब आपको ये मैराथन कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा, और फिर आप कौन से एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हैं वो भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। क्या बिहार पुलिस के लिए तैयारी कर रहे हैं, या फिर दरोगा के लिए, या फिर बीपीएससी टीचर के लिए, या फिर बिहार एसएससी के लिए, ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। और इस क्लास का पीडीएफ मैं आपको वन बाय वन करके Telegram में प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले मैराथन में। बस छब्बीस तक हमें फ्री कर दीजिए, बाकी आपका रेगुलर आपका वीडियो आना स्टार्ट हो जाएगा। तो जय हिंद।